सो आज की इस video में आपको बताने वाला हूं कि uco mbanking से आप किसी को भी बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसा कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों यूको का जो मोबाइल बैंकिंग होता है mBanking, उससे दोस्तों आप किसी को भी बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो दोस्तों कैसे कर सकते हैं। मैं दोस्तों आपको इस video में complete process बिल्कुल नए तरीके से बताने वाला हूं कि कैसे आप uco mbanking की मदद से किसी को भी डायरेक्ट बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, चाहे दोस्तों उसका कोई सा भी बैंक हो, आप उसको दोस्तों बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसा ट्रांसफर कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, uco mbanking को आपको ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। अब दोस्तों यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा, लॉगिन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको एम पिन डालकर लॉगिन करना है। जैसे ही आप एम पिन डालेंगे आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब नीचे में देखिए ओके गो it का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों ओके गो it के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आप दोस्तों UCO Bank के mBanking में सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों आपको करना क्या है, uco mbanking की मदद से किसी को भी बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए फंड ट्रांसफ़र का एक ऑप्शन दिखाई देगा। सेकंड ऑप्शन जो आपको दिखाई दे रहा है फंड ट्रांसफ़र, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही फंड ट्रांसफ़र के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको दोस्तों बहुत सारा ऑप्शन शो करेगा। अब दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा with in other bank transfer, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगर दोस्तों आप UCO Bank में ट्रांसफर करना चाहते हैं या फिर दोस्तों UCO Bank छोड़ के किसी अदर बैंक में भी पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पे देखिए क्विक ट्रांसफर का ऑप्शन बना हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे तीन स्टेप दिया हुआ है कि तीन स्टेप से आप यहाँ पे दोस्तों पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी को भी। तो उसके लिए करना क्या, सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। अकाउंट नंबर सेलेक्ट करने के लिए करना क्या होगा, फ्रॉम अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपका अकाउंट नंबर आ जाएगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक करके अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों दो ऑप्शन शो कर रहा है, विथ बैंक। विथ बैंक का मतलब दोस्तों यहाँ पे आप UCO Bank, यूको के मोबाइल बैंकिंग से UCO Bank में ही पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं तो दोस्तों विथ बैंक पे क्लिक करेंगे। अगर दोस्तों UCO Bank से मोबाइल बैंकिंग से किसी को अदर बैंक में यानी कि एसबीआई में, बैंक ऑफ इंडिया में या फिर दोस्तों पंजाब नेशनल में बैंक ट्रांसफर करना चाहते हैं तो दोस्तों अदर बैंक पे क्लिक करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे जिस बंदे को पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं उसका अकाउंट नंबर डालेंगे, कंफर्म अकाउंट नंबर फिर से आपको डाल देना है, उसको आईएफएससी कोड डाल देना है, उसका अमाउंट डाल देना है, जितना भी पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं वो अमाउंट आपको डाल देना है। उसका रिमार्क में आप दोस्तों यहाँ पे डिपॉजिट भी लिख सकते हैं या फिर उसको उसका नाम भी लिख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या, नीचे में प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। चलिए दोस्तों मैं जिस बंदे को पैसा ट्रांसफर करना चाहता हूँ उसका अकाउंट का पूरा डिटेल मैं डाल दिया, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसका दोस्तों यहाँ पे मैंने अकाउंट नंबर डाल दिया, फिर से कंफर्म अकाउंट नंबर मैंने यहाँ पे डाल दिया। अब दोस्तों आपको करना क्या है, आईएफएससी कोड मैंने डाल दिया, उसके बाद आपका यहाँ पे ब्रांच भी आ जाएगा। जैसे ही आईएफएससी कोड डालेंगे आपका ब्रांच यहाँ पे शो कर जाएगा।
उसके बाद आपको यहाँ पे अमाउंट डाल देना, जितना भी पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं वो अमाउंट आपको डाल देना है। उसके बाद रिमार्क में आप डिपॉजिट भी लिख सकते हैं। उसके बाद आपको करना क्या, नीचे में देखिए प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अकाउंट का यहाँ पे डिटेल पूरा अच्छे से डाल देना है, जिसको भी पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं उस बंदे का अकाउंट का पूरा डिटेल अच्छे से डालकर नीचे में देखिए प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे दो स्टेप कंप्लीट हो चुका है। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो भी अकाउंट का डिटेल दिए, जिसको भी पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं उसका यहाँ पे डिटेल आपको दिखाया जाए कि जो भी आप डिटेल दिए वो सही है। अगर सही नहीं है तो पे एडिट का ऑप्शन दिया गया, एडिट पे ऑप्शन पे क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। अगर दोस्तों सब चीज़ सही है, आपका सब चीज़ यहाँ पे सही है, तो आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए नीचे में कंफर्म का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सब डिटेल आपको देख लेना अच्छे से सही है तो आपको करना क्या है, नीचे में कंफर्म का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके बैंक अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा, लिंक होगा, उस पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी दोस्तों मैनुअली ले लेता है, अगर दोस्तों नहीं लेता है तो आपको क्या करना है, ओटीपी डाल देना है, ऊपर वाले में ओटीपी डालना है। उसके बाद नीचे में देखिए दोस्तों टी पिन, यानी कि जब भी आप UCO Bank के mobile banking में रजिस्ट्रेशन किए होंगे, बनाए होंगे, तो टी पिन आपको बनाने के लिए दिया होगा फोर डिजिट का, वही टी पिन आपको डाल देना है। उसके बाद नीचे में देखिए ओके का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। याद रहे दोस्तों ऊपर में आपको ओटीपी डालना है, मैनुअली ले लेता है, अगर दोस्तों नहीं लेता आपको डाल देना ऊपर में ओटीपी, उसके बाद नीचे में टी पिन डाल देना है। जैसा कि दोस्तों मैं ओटीपी डाल दिया हूँ, अब यहाँ पे टी पिन भी मैं डाल दिया हूँ। टी पिन डालने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, नीचे में देखिए ओके का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों ओके का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे कुछ ही सेकंड में दोस्तों यहाँ पे जिस बंदे को पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं उसको दोस्तों अमाउंट यहाँ पे चला जाएगा, जितना भी पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं उसके बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसा ट्रांसफर हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सक्सेसफुली दिखा दिया, रेफरेंस नंबर भी दिखा दिया दिया और दोस्तों जिस डेट को यहाँ पे पैसा ट्रांसफर हुआ है वो भी दोस्तों यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बता देना जो I am P S से यहाँ पे मैं पैसा ट्रांसफर किया और दोस्तों तुरंत ही उसके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप uco mbanking यानी कि यूको mobile banking से आप किसी को भी बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं, चाहे दोस्तों उसका UCO Bank हो या फिर दोस्तों UCO Bank छोड़कर अदर बैंक भी हो तो भी दोस्तों पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं उसके बैंक अकाउंट में डायरेक्ट। I hope दोस्तों video पसंद आई, कोई video पसंद है video को लाइक करें और दोस्तों चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।